आज की रात पुर्वोतर भारत के कई राज्जों के लिए खराब हो सकती है या यूं कहें कि सावधान रहने के ज़रुरत है क्यूं? क्यूंकि चक्रवाती तुफान व्रेमल रविवार यानि की आज की राती पश्चिम बंगाल और ओरिशा के तट से टकरा सकता है मौसम भाग ने कहा है कि तुफान के साथ कम से कम 135 किलो मीटर की रफटार से हवाएं चल सकती है और समंदर में करीब देड़ मीटर की उची लहरे उट सकती है और इसे समंदर से सटी जो कुछ निचली इलाके है वो डूब भी सकते हैं यानि कि समंदर से रवा जो इलाका है उसको नुकसान पहुँच सकता है पुर्वत्तर भारत के कई राज्यों में तेस हवा के साथ बारिश की भी आश्चन का जताई गई है अब आपके मन में सवाल उट रहे होंगे कि ये तुफान कितना खतरनाग है क्या इसे बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है तो इसे समझने के लिए पहले आपको ये समझना होगा कि रेमल तुफान किस कटेगरी में आता है देखे तुफान कुना पाँच केटिगरी में बाटा गया है World Metrological Organization WMO ने तुफान को पाँच केटिगरी में बाटा है केटिगरी 1 में तुफान की जो रफ्तार होती है हवा की वो 119 से 153 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफ्तार से हवा चलती है इसे कम नुकसान होने की आश्रंका होती है केटिगरी 2 में 154 से 170 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफ्तार से हवा चलती है इसे थोड़ा नुकसान होने की आश्रंका रहती है केटिगरी 3 में 178 से 208 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफ्तार से हवा चलती है और ये काफ़ी नुकसान दायक होता है केटिगोरी 4 में तो 209 से 251 किलोमेटर की प्रतिगंटी की रफ्तार से हवा चलती है और इस सीदा इमारतों को नुकसान पहुँछता है और इससे भी अगर ज़दा यानि कि 209 से 225 km प्रतिघंटे की रफ्तार से ज़ादा अगर हवा के रफ्तार होती है तो केटिगरी 5 होता है रेमल तुफान जो है इसके दर्मियान 119 से 153 km प्रतिघंटे के रफ्तार से हवाई चलेंगी तो यह केटिगरी 1 में आता है इसलिए इसे कम नुकसान के आश्रंग का है लेकिन फिर भी अब तक के रिकॉर्ड में देखा गया है कि भारत में तुफान से होने वाली जो मौत है वो दुनिया के अन्य देशों के मुकाबरे जाता रही है तो इसलिए मौसेभा के तरब से अलर्ट जारी किया गया और लोग दबावाले शित्र में बनता है समुद्र के उपर जो गर्म और नर्म हवा उठती है और फिर ये जब किसी ठंडी सता से ठकराती है तो तीज बारिश होती है और तीज हवाई चलने लगती है और फिर ये तुफान का रूप ले लेता है तुफान की रफतार अगर जाता होत बात करें तो अभी उतनी जादा डरने के ज़रत नहीं है लेकिन खास तोर पर जो पुर्वत्र भारप के राज्य हैं वहां पर साफधानी बरत्ते की अपील जरूर की गई है मौसमिफा के तरफ से वक्त में जो हवागी रफतार काफी तेज रहेगी तो लोगों से सकहा गया ह कि जादा से जादा लोग घर के अंदर ही रहें बाहर ना निकलें तो नुकसान कम हो सकता है क्योंकि हवा की बज़े से कई बार पीड गिर जाते हैं कई बार बारिश भी होती है वुस्ताधार तो धनका भी गिर जाता है ऐसे में लोग उसकी चपेट में आ जाते हैं कि मौसमिभाग ने सबसे अलर्ट जारी करते हैं कि साथान रहना जरूरी है बड़े अप्रेट्स के लिए आप जोड़े रहे हैं नियूज जीरीन विहार जारकन के साथ